आज मत्यप्रदेश के विधानसवा के चुनाव में 28 विधानसवा को जो उप्चुनाव था और विहार के अंदर जो चुनाव के परिणाम आज आए हैं उसके लिए मैं भारत के ससी प्रधानमंतरी लरेंद मोधी जी मानियमिस्सा जी भारती जन्ता पार्टी के राष्टेश जक्ष नडड़ा जी और मध्यप्रदेश के हमारे ससी मुक्यमंतरी मानि सिवरासिंग चौहान को बहुत हिरदेश है इन चुनाव पुरणामों के लिए बहुत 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 बढ़ाई देना चाता हूं और मध्यप्रदेश की जन्ता को जिसे जन्ता ने मध्यप्रदेश के अंदर मध्यप्रदेश को बचाने के लिए भारती जन्ता पार्टी की सरकात सिवरासिंग चौहान के नेतरत्व में जो बनी थी करीबों के कल्याण के लिए बनीवी सरकार को आज स्थायतु देने का काम और प्रचंड भाहुमत से भाहुमत जो मत्यपुर्देस के 28 विदान्चमाओं के उप्चनाओं में दिया है इसके लिए मत्यपुर्देस की साड़े साथ करोड जनता को और भारती जनता पार्टी के उन कारिकरताओं को जिनोंने अथक मेहनत करके हमारे सभी पदाजिकारियोंने सभी कारिकरताओंने बूत लेविल के हमारे नीचे के सभी कारकरताओं ने मिलकर के जो टीम स्प्रिट से चुनाव लड़ा और हमारे नेतरत ने जो अथक मेहनत की जिसमानी सिबराज जी से लेकर के सारे हमारे नेताओं ने एक साथ होकर के टीम भावनां के साथ जो चुनाव रड़ा उसका परिणाम यह है कि मध्यपुर्देश के अंदर आज हम एत्यासिक मतों से सीटों को जीत करके मध्यपुर्देश के चुनाव में इत्यास बनाने का काम भारती जन्ता पार्टी के सरकार को समर्थन जन्ता ने दिया है पहली बार मद्धिपुर्जेश कंदर ऐसा हुआ है कि ग्यारा प्रत्षत बोट का अंतर पहली बार हुआ है यह एत्यास ही कि जनता ने किस प्रकार से समर्था है भारती जनता पार्टी को दिया है हम सब कारिकरता जिनोंने अतक मेहनत की है हमारे नेत्रत को अपने सभी कारिकरताओं को और भारती जनता पार्टी के उन सभी समर्थकों को मैं एक बार पुने बदाई के साथ सभी कारिकरताओं से मैं अपील करता हूँ किसे जीत को हम सहज तोर पर स्वीकार करते हुए जो हम सब लोगों ने विकास के मुद्धे पर सम्मेदल सी नितरतु के आधार पर और पूरे मध्यप्रदेश के अंदर जो दुरावस्तागा दौरता उसको समाप्त करने का काम हमारी सरकार ने किया उसके आधार पर आज जो जीत मिली है तो जनता के साथ जन्दे से कंदा मिला करके पुने इस मध्यप्रदेश को स्वणने मध्यप्रदेश बनाने में आगे बढ़ने का काम मानिस्वरासीन चोहान के नितरतु में मध्यप्रदेश के अंदर भारती जन्दा पार्टी की सरकार हम सभी कारिकरता मिल करके पुने मद्ध्य प्रदेश को आगे ले जाने का काम करेंगे यही बिंती और सभी कारिकरताओं से अपील है कि इस जीत को हम स्विकार करते हुए अपने मद्ध्य प्रदेश को आगे ले जाने का और संगेंटरिन काम को आगे बढ़ाने का काम करेंग और वाकी सभी राज्यों के उप्चुनाओं में भी भारती जनता पारिटी को जनता का असीरबाद मिला है हमारे प्रधान मंत्रीमानी नरेंदर मोदी जी भारती करोड़ों करोड़ जनता के हिर्दय के हार है देश उनके पीछे खड़ा है हमिस जी का मार्णदरसन और नड्ड़ा जी का नेत्रत में स्वाभारती जनता पारिटी को मिला है इसले सांधार सफलता हमने अप्राप्ति की है महीं उनका अभिन coughingनदर करता हूं स्वागत करता हूं बदाई देता हूं मैं भारती जनता पारिटी ए लाखों लाख कारी करता हूँ को ये विजय समर्पित करता हूँ अध्यक्ष जी के नेत्रत्वों में स्रिमाइन विश्टूदत्य सर्मा जी के स्वहाज जी के मार्ग दर्सन में पूरे संजन की टीम में अनधक परिस्वंपिया ये चुनाओ अस्वा भाविक्ता हमारे लिए क्योंकि हमारे साथी यनों ने ब्रिश्टा चार्ड की लंका को कांग्रेस की सरकार की जलाया था वो कभी हमारे खिलाव गड़े था लेकिन सहज रूप से उनके साथ मिल के कांग करना अपने आप में चुनोती थी हमने जीरो से प्रारंब किया था लेकिन कारी करता हूँ कि अनधक परिस्वंप के कारण और पूरी भारती जन्ता पार्टी के एक जुखता के कारण हमारे पूरे नेत्रत्वने एक साथ मिल के घंगोर परिस्वंपिया और इसलिए सांदार सफलता हमें हासिल हुई है ये जो सफलता है हारती जन्ता पार्टी के विचार को जन्ता का असिरवाद है विकास के कामों को जन्ता का असिरवाद है हमारी सरकार ने जो जन्कल्यान के काम किये उनको जन्ता का असिरवाद है यह हमारी विनम्रता की, हमारी सेवा की, दरदर नारण की सेवा की, किसानों की सेवा की, जो प्रियास हमने किये माताओं बेहनों के कल्यान के बच्चों को आगे लाने के लिए उन प्रियासों को जनता का आसीरवाद मिला है, दंब और अहिंकार हारा है, विनम्रता, सालीमता और सेवा यहां विजय हुई है एक और महर इस चुनाव पर लगी है इस चुनाव में कांग्रिस धूटे आरोपों की जड़ी लगा दी गदार विकाओ पता नहीं किन किन सब्दों का इस्तेमाल किया नंगे भूखे नालाए गमीने पता नहीं किन किन सब्दों का इस्तेमाल क यह सित्व गया कि जनता ऐसी असालीमता पसंद नहीं करती मदपदेश की जनता सेवा को ही पसंद करती है और इसलिए देड़ सबसाल के बाद ही फिर भारती जनता पारिटी को सांदार सफलता दी है ग्यारा परसेंट वोटों का अंतर अपने आप में अविस्वस नहीं है कभी नहीं हुआ यह मदपदेश अट्टाइस चुनाओं का अगर आप बढ़ नाम देखे हम जीते तो 63-63 हजार वोटों से जीते 63-63 हजार, 50 हजार, 40 हजार, 51 हजार जहां हारें बहुत कम मार्जिन से हारें उसका भी हम विस्वस नहीं करेंगे कहीं ने कहीं कोई चूक रह गई होगी लेकिन जनता का असी ही मासीर बाद भारती जनता पार्टी को मिला है मैं मदभ देश की आठ करोड जनता का इसके लिए आभार प्रिकट करता हूं और हम यह विस्वास दिलाते हैं कि जनता के विस्वास को किसी भी कीमत पर हम तोटने नहीं देंगे बिनमरता के साथ, सालिनता के साथ, इस विजय को हम लोग सुईकार कर रहे हैं मदपदेश का दिकास ही हमारा एक मातर लक्षे है प्रदान मंत्री जी ने काए आत्म निर्वर भारत आत्म निर्वर भारत के लिए आत्म निर्वर मदपदेश का निर्मान यह हमारा संकल्प है कल से ही इस संकल्पर काम प्रारंब किया जाएगा सरकार संग्ठन के साथ मिलके कारी करताओं के साथ मिलके अपने नेत्रत के साथ मिलके जन कल्यान और वितास के कामों में लग जाएगी मैं कारी करताओं को धन्यवाद देता हूँ और मधप्लेस की जनता को प्रणाम करता हूँ अब देखिए मुझे अजीब बात लगती है अब कमल नाजी से उनका क्या 36 का करा मुझे बता नहीं कमल नाजी तो कहेंगे कि ठीक है जनता ने जो फैसला कि हमें उस्कार है लेकिन मेरे इस भाई को कभी EVM में कमी है पता नहीं इनका दिमाग कैसा चलता पता नहीं कौन सा पूटर इनके डिमाग में बैठा हुआ है ये किसी भी ये किसी भी फैसले को कभी ढंक से स्विकार ही नहीं करते हैं किंतु परंतु अगर मगर EVM अब उन पर वहरुसा कौन करता है उनके जो कहना कहने दो है अगर उनको आधिकार है उनके विजायकों की बैठा करें हमें क्या पत्ती हो सकती है अगरी योजिना बचानी किसे सब्सक्राइब क्या क्या करना है आत मिंदर भर मधदेश उसका रोड में तयारे कर वाद्धादी हाथ उपर अगरे के लिए को छोड़ोना है कि सब्सक्राइब कर वाओगे धन्यवाद मीडिया को भी मीडिया को भी बहुत बहुत धन्यवाद मीडिया के सभी मित्रों नहीं बहुत मैनत की है इसके लिए